वेकम टुन अब्योटिन नाच्रली अगर आप में चान पे नियू है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए उसके सब बल आइकन को जुरूर दबाएए लेटेस वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हलो फ्रेंट्स आज मैं आपको रिव्यू दोंगी कि कैसे अपने फेस से टैनिंग को हटा सकते हैं और इंप्यूरिटी को निकाल सकते हैं अपना चेहरा बिल्कुल साफ सूत्रा क्लीन बना सकते हैं और गोरा भी आपकी स्कीन में बहुत सारी इंप्यूरिटी होती है जिससे ये फेस वाश आपको बचा सकता है आप देखिए इसको आगे नेक पे और पीछे बैक पे भी अपलाए करना चाहिए जो छोटे-छोटे दाने हो जाते हैं गर्मी में वह भी इससे नहीं होंगी आप देख सकते हैं ला सकते हैं अपनी घर पे हमाय स्कीन डेली पॉल्यूशन के साथ एक्सपोज होती है जिसके वाइसे हमाय स्कीन डामेज हो जाती है हर रोज और जो एक्टिविटिव चार्क होने आई ये हैल्फ करेगा आपके फेस को डीपली क्लिंस करने के लिए और डेली आपको अब इसको ऐसे पाम में लें थोड़ा सा और थोड़ा सा पानी लेकर राऊंगी मैं और ऐसे मिक्स कर लूगी अभी में पानी लेकर आई हूँ वाटर नॉमर्मल वाटर लिया है अच्छे से मिक्स करके अकनी फेस पर मसाज करेंगे Čने चीके केया पे फोर हैट पे लगा लेना ये और इससे चोटी-चोटी दानी हो जाते हैं गर्वियों में कुई मूरिया टाइप उससे भी बचाएगा कभी भी अपना फेस्वाश ही अपने बैक पे भी लगाईए ताकि दानी वगरा ना हो पूर अच्छे से मसाज करने के बाद जिस तरीके से मैं कर रहे हूं चीक एरिया नोस के पास ज्यादा ब्लैक हो जाते हैं वह आपको साथ साथ ही निकाल लेने चाहिए ताकि वह बढ़े ना हो जाए और उनको उससे ब्लैक हेट रिमूवर से ना निकालना पड़े तो से यह जितना भी आपको लगता है कि आपकी स्कीन डांक हो रही है उदर अच्छे से मसाज करेंगे एर पे भी पोर्हेट पे जरूरी है यह सारा एरिया इसलिए क्योंकि आपर संसे एक्सपोज होता है और संसे उससे तैनिंग होती है इसलिए सो अब मैं वाश करके आऊंग आपको पता चलेगे कि पूरी मसाज कैसे करनी है सो ज़स्ट हीर वी कि हम आप देखने है कित्मी प्यारी खिली खिली लग रही है स्कीन गोरी और इसमें अब अनर्जी आ गए है माय स्कीन दूक्र अनर्जी आ गई है जो इन्नेट हो गई है सो आप भी ज़रूर ट्राइग आपने सबने ट्राइग किया है तो प्यारे प्यारे कमेंट से रूर दीजेगा थैंक्यू